हेलो स्टूडेंट्स, मेन जो अपनी यूनिट चल रही है और लर्निंग हम पढ़ रहे थे, आज इस लेक्चर के अंदर जो टॉपिक हमें कवर करना है, जो टॉपिक हमें डिस्कस करना है, वो है हमारा S V M, that is related which is known as support vector machine, और ये आपका लर्निंग से रिलेटेड है। क्लियर? चलिए एक बार एस वी एम क्या है, सपोर्ट वेक्टर मशीन क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो यहाँ पे मैंने मेंशन किए, उन पे एक बार फोकस करना। First of all, support vector machine और S V M is the one of the most popular supervised machine learning algorithm classification, which is used for classification as well as regression problem. However, primarily it is used for classification problem in machine learning. The goal of S V M algorithm is to create the best line or decision boundary that can segregate in n-dimensional space and class so that we can easily put the new data set with correct strategy for the future. तो देखिए, सपोर्ट वेक्टर मशीन का जो मेन यूज़ है वो यही है कि हमें एकदम करेक्ट वे के अंदर आउटपुट को जो है अपना प्रिडिक्ट करना है। जो आउटकम है वो हमारा पॉसिबली एक बेस्ट सॉल्यूशन हमारे सामने निकल के आना चाहिए कि जो भी टास्क हमने परफॉर्म करी है वो किस तरीके से होगी। क्लियर? अभी इसे एक फिगर की फॉर्म में हम यह और समझेंगे। S V M chooses the extreme point vector that help to create the hyperplane. अब एक नई टर्मिनोलॉजी हमारे सामने आई है, हाइपरप्लेन। अभी डिस्कस करते हैं क्या चीज़ है। These extreme cases are called the support vector and hence algorithm is term as support vector machine. Okay, चलिए एक बार पहले इस फिगर को आप लोग एक बार जरा ध्यान से देखिए। देखिए इस फिगर के अंदर हमारे पास एक लाइन जो है वो स्पेसिफाई की है, जिसे हम मैक्सिमम मार्जिनल लाइन जो है हम बोलते हैं यहाँ पे दिस वन। और ये चीज़ जो है ये आपका हाइपर प्लेन रिप्रेजेंट करती है। अभी हम दो एक्सिस के बीच में हैं और उन दो एक्सिस के बीच में हमने एक दो पॉइंट यदि हमने स्पेसिफाई करे तो एक लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यदि तीन पॉइंट होते तो ट्रायंगल हो जाता हमारे पास। तो इस तरीके से ये जो लाइन है, इस लाइन की कुछ जो पॉइंट्स हैं जिसके डेटा सेट के बेसिस पे आपको रिजल्ट निकालने हैं, तो कुछ पॉइंट्स जो ब्लू कलर के आपको दिखाई दे रहे हैं इस साइड में, कुछ ग्रीन पॉइंट्स जो है वो आपके इस साइड में। इस लाइन के कॉरस्पॉन्डिंग जो मैक्सिमम मार्जिनल लेंथ हो सकती है, मैक्सिमम मार्जिन जो हो सकता है वो यहाँ पे स्पेसिफाई किया गया है। ठीक है, जो एक डायरेक्शन है वो आपकी पॉजिटिव हाइपरप्लेन की है और दूसरी आपकी नेगेटिव हाइपरप्लेन को जो है वो रिप्रेजेंट कर रही है। यहाँ पे जो ब्लू डॉट्स और ग्रीन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं आपके किसको, सपोर्ट वेक्टर्स को, जिनके बेसिस पे हम अपने रिजल्ट्स को और आउटपुट को जो है वो प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो इन लाइन के बेसिस पे आप पॉजिटिव हाइपरप्लेन और नेगेटिव वैल्यूज़ को जो है वो डिफाइन करके आपके जो वेक्टर मॉडल का आउटपुट है उसका आप रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे कर सकते हैं। क्लियर? चलिए, वही फिगर है जो हमने क्लास के अंदर भी काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था, वही हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं।
फॉर एग्जाम्पल हम एक एग्जाम्पल यहाँ पे लेके चलते हैं। Suppose S V M can be understood with the example that we have use in the K N N classifier. Suppose we see a strange cat that also has some features of dog. So if we want to model that can accurately identify whether is it cat or dog. यहाँ पे सपोर्ट वेक्टर मशीन हमारे लिए इंपॉर्टेंट कब हो सकती है? फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल हम यहाँ पे कंसिडर करके चल रहे हैं डॉग और कैट का। दोनों के जो फीचर्स हैं वो अलग अलग हैं, बट कुछ कैट्स ऐसी हैं जो जिनका आउटपुट जो है, जो आउटकम जो है, उनके जो फीचर्स जो है वो कुछ सिमिलर हैं आपके किससे? डॉग से। तो जो मशीन आप बनाना चाह रहे हैं, जो मॉडल आप बनाना चाह रहे हैं, जो मॉडल आप ट्रेन करना चाह रहे हैं, वो आप कैसे करेंगे, वो मॉडल कैसे आइडेंटिफाई करेगा कि भाई यही पर्टिकुलर कैट है, जबकि वो कुछ फीचर डॉग के भी रखता है। तो ये जो के एन एन क्लासीफायर के थ्रू हम इस काम को कर रहे हैं वो एग्जैक्टली इस पॉइंट को आइडेंटिफाई कर पाए। तो ये तभी पॉसिबल है जब आप S V M vector machine, support vector machine algorithm जो है वो यहाँ पे यूज में लेंगे। इस फिगर को एक बार ध्यान से देखिए। दिस वन हमने पास लेबल डेटा पास किया जिसमें हमने डॉग से रिलेटेड, कैट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मॉडल को दी, मशीन के पास गया, मशीन के पास प्रिडिक्शन उसने परफॉर्म किया, न्यू डेटा हमने उसे प्रोवाइड करवाया और उसने बता दिया it's cat. But ये जो कैट है इसके पास कुछ फीचर्स थे जो डॉग से रिलेटेड हैं, तो यदि यहाँ पे कुछ मिस्टेकन होती है, कुछ अनसर्टेनिटी आती है तो रिजल्ट वो डॉग उसका हो सकता था, बट इसने आउटपुट क्या दिया, कैट। तो ये जो सर्टेन प्रिडिक्शन यहाँ पे हो रहा है, जो रिजल्ट हमारे पास आ रहा है, वो आपका क्या है, किस वजह से आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट वेक्टर मशीन मॉडल जो है वो हम यूज में ले रहे हैं। तो इसीलिए जो एस वी एम एल्गोरिथम है use for face detection, image classification, text categorization, तीन चीज़ों में आपके एस वी एम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से वर्क परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, अब इसके बाद हम टाइप्स ऑफ एस वी एम के अंदर जाएं, सपोर्ट वेक्टर मशीन में जाएं, तो दो तरीके से आप इसे क्लासीफाई कर सकते हैं। वन is linear और second one is non linear. Linear S V M क्या होता है आपके? Linear S V M is used for linearly separable data, which means if a data set can be classified into two classes using a single straight line, such data is termed as linearly separable data and classifier is used to call a linear S V M classifier. And what about uh, the non-linear? Non-linear data set क्या होता है? Non-linear S V M used for non-linear separable data, which means if the data set can't be classified by using the straight line, then such data is termed as non-linear classifier. तो यदि आप एक सिंगल लाइन की फॉर्म में, लीनियर लाइन की फॉर्म में डेटा को यदि क्लासीफाई कर रहे हैं तो आपके लीनियर सपोर्ट वेक्टर मशीन की फॉर्म में आएगा, और यदि आप नॉन लीनियर फॉर्म में डेटा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आपके non linear support vector form के अंदर वो चीज़ जो है वो कंसिडर की जाती है। तो इस तरीके से जो आपकी सपोर्ट वेक्टर मशीन है उसका काम क्या है, एक्यूरेटली डेटा को आइडेंटिफाई करना, जिसमें आप हाइपर प्लेन जो मैंने अभी बताया, हाइपर प्लेन के कंसेप्ट को लेके आप एकदम मार्जिनल वैल्यू पे अपने डेटा को जो है ट्रेन करके डेटा के, उस ट्रेन डेटा के लेबल डेटा के बेसिस पे आउटपुट को जो है वो प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो ये जो आपकी सपोर्ट वेक्टर मशीन है, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट रोल जो है वो यहाँ पे प्ले कर रही है रिगार्डिंग द लर्निंग प्रोसेस ठीक है? अब इसी से रिलेटेड कुछ और जो एल्गोरिथम है वो अपन अपकमिंग आगे के वीडियो लेक्चर्स के अंदर देखते हैं, जो हमने क्लास के अंदर भी डिस्कस किया है। अभी ये वाला वीडियो लेक्चर मैं यहीं स्टॉप कर रहा हूँ, आगे के जो अपकमिंग टॉपिक्स हैं वो अपन नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करते हैं। Thank you all of you.